हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार Exampur में हार्दिक स्वागत करता हूं। हमें Exampur कलम से क्रांति। तो देखिए कि जो जेल वार्डर की एग्जाम के बारे में अभी डेट्स की हुई है तो उसका कुछ नोटिस भी घूम रहा है, लेकिन जब तक वो नोटिस ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आता, तो देखिए दो होते हैं, किसी भी जानकारी के दो स्रोत होते हैं। या तो वो जानकारी अखबार में आई किसी ऑफिसर के माध्यम से, किसी अधिकारी के माध्यम से, या वो या फिर वो जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आई। तो जो लास्ट जो जानकारी थी, जब ये था कि सितंबर के अंतिम हफ्ते में होना है, कब होना है? सितंबर के अंतिम हफ्ते में, अंतिम सप्ताह में आपके एग्जाम की बात थी कि सितंबर 2020 के अंतिम सप्ताह में आपका एग्जाम होगा। तो वो बिल्कुल ऑफिशियल और वेबसाइट पर थी, समझ रहे हैं मेरी बात, वो वेबसाइट पर थी। और अभी जो है वो नोटिस, हालांकि मैंने देखा है सत्रह जुलाई का है, जिसमें नवंबर की एंड की बात हो रही है, पर मैं उसे तब तक कंफर्म नहीं करूंगा कि जब तक कि वो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आ जाती, भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर नहीं आ जाती। समझ रहे हैं मेरी बात? तब तक आप लोग अपने आप को ज़्यादा रिलीव मत कराइए कि बिल्कुल निश्चित होकर मत बैठिए। जो तरीका था सितंबर तक खत्म करने का, सिलेबस एकदम सितंबर तक तो छोड़िए, जैसे हिंदी का सिलेबस है, ऐप की बात करें तो जुलाई तक खत्म हो जाएगा। यूट्यूब पर आपका लगभग सा खत्म ही है, ऑल इंडिया टेस्ट रात को चलता है। मैथ का भी मेरी सर से बात हुई है, ऐप पर भी लगभग खत्म है, एक दो टॉपिक होंगे वो इसी हफ्ते खत्म हो जाएंगे। यूट्यूब पर भी आपका खत्म है। रीजनिंग का भी सिलेबस आपका लगभग खत्म है। जीके क्योंकि अलग-अलग कई सब्जेक्ट होते हैं, उनसे मिलकर जीके बनता है। और यूपी के लिए जो जीके आता है, यूपी जेल वार्डर का, वो भी बिल्कुल अलग भिन्न प्रकार का आता है। मतलब ये नॉर्मल अगर आप एक हिस्ट्री पढ़ोगे तो उससे एक दो क्वेश्चन आ जाएंगे, ज्योग्राफी से एक दो क्वेश्चन आ जाएंगे, बाकी पता नहीं कहाँ कहाँ से चीजें। तो उसके लिए हमने कुछ कुछ मैंने टॉपिक्स की एक लिस्ट तैयार की थी, जो आपके मुख्य सब्जेक्ट हैं उनका तो आपको मोटा मोटा पढ़ना ही है, परंतु उन टॉपिक्स को जो मैं आपको लिस्ट दूंगा वो भी पढ़नी है। तो उम्मीद है कि कल दोपहर बाद तीन चार बजे के करीब में वीडियो लाकर, मैं सोच रहा था जब अपना एग्जाम पर वापस आ जाए तो मैं उसी पर वीडियो बनाऊं जिससे ज्यादातर लोगों तक वो लिस्ट पहुंच सके। तो वो लिस्ट मैंने बनाई है वो टॉपिक्स की, जिनको जीके का कम से कम उतना तो आप करके जाना, और करंट अफेयर की क्लास रेगुलर लीजिए। उससे क्या होगा, अगर आप उतना करके जाएंगे और जो ऐप पर स्टैटिक जीके ले रहे हैं मेरी शाम को साढ़े पांच बजे, तो इतनी तो मेरी उम्मीद है कि इस बार आप पहले से बेहतर करेंगे। तीस से प्लस तो करवाने की है, जो वो टॉपिक की लिस्ट है उसमें मेरी उम्मीद है कि आप तीस से प्लस क्वेश्चंस करें। तो अभी आपको बिल्कुल भी रिलीव नहीं होना, बिल्कुल भी निश्चित होकर नहीं बैठना, क्योंकि जेल वार्डर हो, एनटीपीसी हो, कोई हो, एग्जाम आपको सब देने, सब आपने भर रखा है। तो सिंपल सी बात है, हम अपनी तैयारी को उसी उसी स्थिति में जारी रखेंगे जिस स्थिति में अभी हम तैयारी कर रहे हैं। जो लोग अभी भी नहीं स्टार्ट किए उनसे उम्मीद है कि आप लोग कर लीजिए। ये महामारी ने बता दिया है कि गवर्नमेंट नौकरी, सरकारी नौकरी कितनी आवश्यक है, कितनी जरूरी है। समझ रहे हैं मेरी बात? तो अगर इसमें आपका कुछ और अपडेट जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आती है तो मैं आपको वो ऑफिशियल अपडेट दे दूंगा। अभी सितंबर 2020 ही ऑफिशियल वेबसाइट कह रही है और आज 18 तारीख, क्या पता वो अपलोड हो जाए, 17 का नोटिस था तो हम लोग उसके बारे में देख लेते हैं। हालांकि जो 15 तारीख को बोर्ड की बैठक हुई थी, 15 तारीख जो हमारी डीजीपी की बैठक हुई थी, इसमें एक तो उनचास पाँच सौ अड़सठ भर्ती वालों को प्रशिक्षण पर भेजा जाना था, उसके बारे में बात हुई थी। एएसआई और एसआई की वैकेंसी के बारे में बात हुई थी। और तीसरी बात, जो लोग जिनका पदोन्नति हुई थी, प्रमोशन हुआ था, उनके प्रशिक्षण के बारे में बात हुई थी। जेल वार्डर आदि की डेट को बढ़ाने के बारे में उस मीटिंग में कोई बात नहीं हुई। तो एक बार ये डॉक्यूमेंट आने दीजिए, फिर मैं आपको सारी चीजें क्लियर करता हूं। ठीक है बच्चा? तो तब तक आप अपनी पूरी मेहनत जारी रखिए, एक एक चीज को एक एक टॉपिक वाइज देखिए, अच्छा मैं इसमें कितना अच्छा हो चुका हूं, कितना अभी मुझे अच्छा होने में समय लगेगा। मैं फिर से बता रहा हूं, आप डेढ़ सौ बटा डेढ़ सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के उद्देश्य से मत जाना कि डेढ़ सौ करके आऊंगा, गलत या सही, डेढ़ सौ के डेढ़ सौ सही करके आऊंगा, ये उद्देश्य बनाइए। अगर आपको इस नौकरी में लगना है तो आपको सबसे आगे निकलना है, सबसे पहले नंबर पर रहना है। पता नहीं इतना समझाने के बावजूद भी, इतना आपको समझाने के बावजूद भी अब क्यों नहीं चीजों को समझते हो। पढ़ो बेटी पढ़ो, पढ़ाई में जब आप रम जाओगे तो आप नंबर भी ले आओगे। अगर आप वही उम्मीद से जा रहे हो कि डेढ़ सौ में से पिछहत्तर करके आऊंगा, सौ करके आऊंगा, तीस गलत सत्तर पे बताओ जी मेरे कितने आएंगे, तो मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखूंगा। डेढ़ सौ बटे डेढ़ सौ का उद्देश्य बनाओ और डेढ़ सौ बटे डेढ़ सौ का सही क्वेश्चन करके आऊंगा, ये उद्देश्य बनाओ और तुम कर सकते हो। ऐसा नहीं कि पेपर आउट ऑफ दी आता है, थोड़ी मेहनत कर लो, थोड़ी लगन से लग जाओ, आराम से नंबर निकाल दोगे। बस यही मेरी आपसे छोटी सी दरख्वास्त है। बाकी जैसे ही कोई खबर आती है तुरंत आप तक बता दी जाएगी। मैराथन क्लास भी चल रही है अभी दस बजे आपकी, अभी नौ बजे यूपीएसआई का मैच चल रहा है, इतना बढ़िया लांबा सर के साथ कि देखने दिखाने लायक, अगर कहीं पढ़ो और कुछ करके जाओ और सबको पढ़ाओ तो कितना मजा आए। दस बजे भी साइंस की हो जाएगी, ग्यारह बजे आपकी इधर या पुलकित सर की क्लास, फिर शाम में धड़ाधड़ क्लास है। कुछ करने के लिए ना, वो कहते हैं ना कि कुछ कर गुजरने के लिए तुम्हारा संकल्प, तुम्हारा दृढ़ निश्चय चाहिए। साधनों का अभाव नहीं है, कंटेंट का अभाव नहीं है कि आपको कंटेंट की कमी है। बाकी आप लोग समझदार हैं, अपनी मेहनत कीजिए और अपना एक सीट निकाल के दिखाइए, जिससे कि कम से कम ये महामारी में आगे भगवान कभी कुछ ऐसी कोई आफत आती है तो आप लोग कम से कम निश्चित अपने जीवन में अपने पैरों पर खड़े हों। तो चलिए फिर आज के लिए इतना ही रखते हैं। जैसे कोई नई बात, कोई नई जानकारी आती है तुरंत आप तक पहुंचाई जाएगी। Thank you, all the best. अच्छे से रहना और Exampur की सपोर्ट के लिए प्लीज़ ट्वीट आदि करते रहना। Thank you, all the best. जय हिंद, जय भारत, जय Exampur, कर विजय Exampur.